मैक्स होस्पिटल के डॉक्टर आशीश यागनिक ने रिशप पंत के बारे में जानकारी दी उनका कहना है कि रिशप पंत को बहुत गंभीरे चोटर नहीं आई है अभी फिलहार डॉक्टर की पूरी टीम उनका चेक अप कर रही है पैर और कमर में चोट है जिसको लेकर पूरा ट्रीटमेंट किया जा रहा है साथ ही डॉक्टर यागनिक ने यहों भी बताया कि रिशप पंत फिलाल खत्रे से बाहर है वह पूरी तरह से बात्चीत कर रहे हैं और डॉक्टर की पूरी टीम चेक करने के बाद ही आगे जानकारी देगी कर रहे हैं और इनिशली डॉक्टर की टीम उनकी देखवाल कर रही है अंडर एवैलिवेशन है वो और कुछ जांचों के बाद ही मागे डिटेल बता पाएंगे और फिलाल वो स्थिर हैं और ऐसी कोई जिंता की बात अभी लग नहीं रही है कि टीम बुरा एवैलेशन कर ले उसके बाद एक डिटेल मेडिकल बुलेटिन असके बात कर रहे हैं क्या बात हुई कुछ बताया कॉंसे से जी अभी टीम उनसे बात भी कर रही है और उनके कहे अनुसार उनको जहां-जहां के ओपर चोटे उस हिसाब से वह एवैलेशन भी कि टीम है जो एकना में कर रही है